हलो गुड मॉर्निंग स्वागत आपका मेरे चैनल हेर सलुशन पर मेरा नाम है सवरबर्मा और मैं कैलिपॉर्णिया अमेरिका से हूँ अभी यहां पर पढ़ाता हूँ तो यह अलग अलग तरह के होते हैं इसमें परसेंटेज होती है इनको वोल्यूम भी बोला जाता है 10 वोल्यूम, 20 वोल्यूम, 30 वोल्यूम और 40 वोल्यूम तो परसेंटेज का मतलब क्या है परसेंटेज का मतलब है कि इतने परसेंट इसके अंदर हाइडरोजन परकसाइड की मातरा है 3% है, 6% है, 9% है या 12% है Hydrogen Paroxid की मातरा यह डिपेंड करता है कि आपको उसको कैसे यूज करना है आज मैं बताने वाला हूँ, हम कैसे यूज करेंगे Hydrogen Paroxid का, इनके क्या-क्या यूजज है कौन सा Paroxid कब यूज करना है यह आपको आज मैं डिटेल में बताऊँगा तो शुरू करते हैं तो सबसे पहले मैं बात करूँगा 10 Volume की, जिसको बोलते हैं हम लोग 3% Hydrogen Paroxid मतलब इसमें 3% Hydrogen Paroxid की मातरा है उतने percentage ही इसके अंदर Hydrogen Paroxid है तो इसका क्या मतलब है यह हम क्यों यूज करते हैं यह हम यूज करते हैं specially for Root Touch Up Roots के लिए and Global Color के लिए यह specially Dark Hair पे ही यूज किया जाता है और Dark मतलब Dark Base के लिए ही यूज किया जाता है और Dark Color ही यूज होते हैं इसके अंदर यह Depositing के काम आता है Deposit कर सकते हैं आप और साथ में इससे Global भी किया जा सकता है बट यह इतना अच्छा Settle Look नहीं देता है यह Semi Permanent Look देता है ठीक है Gray Coverage भी होता है बट अच्छे से नहीं होता है Translution Effect देता है एकदम Perfect Result नहीं मिलता है Depend करता है अगर आपके बाल पतले हैं तो बहुत अच्छा Result मिलेगा अगर बाल थिक हैं तो Result इतना अच्छा Perfect नहीं मिलता जो आपको चाहिए कि 10 Volume से मुझे चाहिए वो अचीव करना तो वो संटाइम्स नहीं हो पाता है तो इसके बाद है हम बात करेंगे इसका और क्या काम है तो यह हम यूज़ करेंगे Sensitive Sculpt के लिए Specially Sensitive Sculpt जिनके बाल में Itchiness होता है जब भी आप Color करते हो या Volume लगाते हो 20 Volume लगाते हो उससे Itch होता है तो आप 10 Volume यूज़ किजिए उनके लिए है Specially काफी हद तक coverage करता है उतनी strength नहीं है जितनी 12 Volume मतलब 6% के अंदर है That's why ये Translution Effect देता है इसके बाद हम बात करेंगे 20 Volume की 20 Volume क्या-क्या काम करता है तो शुरू कर लेते हैं 20 Volume जो है ये सबसे ज़ादा यूज़ होने वाला पैरकसाइड है इसकी जो मात्रा है वो 6% है और इसके अंदर 3% नहीं 6% Hydrogen परकसाइड है तो डबल हो गया ओविसली स्ट्रॉंग है गड़िट प्वाइंट समझे आप येस तो ये एक मात्र ऐसा developer है जो यूज होता है स्कल्प के उपर सिरफ ये और 10 Volume दोनों हम यूज़ कर सकते हैं 10 and 20 ये जादा तर अच्छा मजबूत strength wise जो result देता है वो 20 Volume है बहुत अच्छा result देता है इससे हम लोग ग्रे कवरेज कर सकते हैं सबसे बड़ी बात ग्रे कवरेज करेंगे इसके अंदर 20 Volume के अंदर ही ग्रे कवरेज होगा और scalp पर यूज़ करते है दो चीज़े हो गए तीसरी चीज़ ये level on level पर काम करता है level on level क्या है मैं आपको समझा देता हूँ जैसे मालो एक client है उसके बालों का color जो natural color है वो है number 4 ठीक है और वो dry है थोड़े से लग रहे हैं लगा दीज़े बालों पर scalp पर लगा दीज़े कोई problem नहीं है 20 volume के साथ और बहुत अच्छा result दे लेगा आपको level मतलब 4 नंबर के बाल थे और 4 नंबर ही color करना है तो level on level हो गया तो सबसे easy है level on level करना बहुत अच्छा result देता है 20 volume है जो वो depositing करने के काम भी आता है depositing कैसे जैसे की pre light किया हुआ है बालों को तो उसके अंदर अगर हमें कोई tint या tone हमें deposit करना है तो भी ये काम में आता है उसके बाद ये use करते हैं हम darkening में darkening किसको बोलते हैं मालो किसे client के बालों का color चे नंबर का था या उन्होंने को प्रीवियस कलर कर वा है था नंबर 6 अभी उनको 5 या 4 नंबर चाहिए मतलब हम लेवल वाइज नीचे आ रहे हैं तो आप ये 20 volume के साथ कर सकते हो darkening करने के लिए उपर से नीचे आने के लिए darkening करने के लिए आप 20 volume यूज़ कर सकते हो ये global color में भी यूज़ होता है जब आपको full head color करना है ये तब भी यूज़ कर सकते हैं global के लिए यही एक मात्र color है और इसके बाद root touch up के लिए भी हम यूज़ करते हैं यही same color roots पे भी लगा सकते हैं मैंने sculpt की बात की and ये one level lift देता है for thick hair और दो level lift देता है for thin hair पतले बालों में ये दो level lift देता है तो देखिए एक छोटा सा जो developer है 6% का कितने सारे काम कर रहा है मैंने कितने सारे काम गिना दिया इसके राइट तो ये सबसे ज़्यादा चलने वाला use होने वाला salon के अंदर एक मातर product है जो बहुत ज़्यादा यूज होता है चलिए इसके बाद मैं बात कर लेता हूँ ठटी volume की तो जो 30 volume है उसको हम लोग 9% भी बोलते हैं 9% 9% काफी लोगों को पता होगा इसका मतलब है 9% इसके अंदर 9% hydrogen पेरफसाइड की मातरा है ये स्ट्रोंग है तो सबसे पहले ये highlights करने में यूज में आएगा ठीक है दूसरा number ये global भी कर सकते हैं बट roots पे नहीं लगा सकते अगर आपको length वाले बालों का color lift करना है और roots पे आपको 20 volume ही use करना पढ़ेगा इससे grey coverage नहीं होता तो ध्यान रखिएगा grey coverage नहीं होता है इससे ठीक है roots पे नहीं लगा सकते बट global कर सकते हैं highlight कर सकते हैं pre light कर सकते हैं bleach के साथ बालों को एकदम lighter level तक लेके जाना है तो यह कितने level lift देता है तीन level 2 से तीन level 2 level lift देगा यह thick hair पे और thin hair पे 3 level lift देता है तो यह हो गया आपका 30 volume के बारे में मैंने बता दिया आज आज आपको इसके बाद हम बात करते हैं 40 volume के बारे में काफी लोगों को पता होगा और काफी लोग use भी करते है यह volumes और जादा detail में बताने का यही मतलब है कि यह जो volumes हैं यह सब brand में same होते हैं तो सब का काम भी same होता है ऐसा नहीं है कि L'Oreal का अलग है Shoscop का अलग है Vela का अलग है Matrix का अलग है ऐसा कुछ नहीं सबके सेम 몇 और ये काम भी सेम है ठिक है तो हम 40 वोल्यमुम पर चलते है 40 वोल्यम क्या काम करता है सब से पहले semanas करने में काम में आता है कहीं भी आप रियूज कर सकते हो बलीचке अंदर और direct color के अंदर भी आप यह यूज़ कर सकते हैं, special blonde के साथ, जो series है Vela की, उसके साथ, या कोई भी blonde series है, उसके आप यूज़ कर सकते हैं, उसके साथ, highlights के काम में आता है, पहला number, दूसरा number, ये 3 से 4 level lift देता है, 3 level lift देता है, ठिक hair पर, 4 level lift देता है, 3 hair पर, मतलब पतले बाल पर, ठीक है, समझ में आगया, याद रखिएगा, ठीक है, इसके बाद, इसको scalp पर यूज़ नहीं कर सकते, बट इससे global कर सकते हैं, global कैसे कर सकते हैं, roots टोड के बाकी बालों पर color लगा सकते हैं, 40 volume के साथ, roots पर आपको 20 ही यूज़ करना पड़ेगा, and number 4, जो point है, इसका म रखिएगा, तो आप सबको समझ में आ रहा है, इसके बाद, मैं आपको बता दूँ, हमारा कुछ कोर्स आ रहे हैं, चोकि paid course है, बहुत कम piece रखी है, मैंने, इसके बारे में बताऊंगा अभी, और आज का वीडियो जो था, developers को ले के वो आपको कैसा लगा, आप कमेंट करक दीजे, आप क्या सिखना चाहते हो, मैं उसके बारे में वीडियो बनाऊंगा, next upcoming videos उसके उपर होगा, आज का वीडियो जो था, अगर आपको पसंद आया है, तो like, share, comment कर दीजे, जाने से पहले एक चीज़ बता दू, हमारे नए paid course है, जो कि यहां पर दिखाई देंगे, इन paid course में, आप देखी रहे हो, almost बहुत सारी videos मिलेंगे, आपको recorded videos, चो कि हमने already, काफी सारे topics उसमें cover कियो है, कौन-कौन से topics हैं, उस पर बात कर लेते हैं हम, इसमें है full color class, basic haircut 7, advanced haircut 5, olaplex treatment, smoothening, carotene, carasmoothening, state therapy, french balayage, hair extension, permanent blow dry, farming, और दो दिन का make-up class, तो ये आपको total 111 videos मिलेंगी, जिसके अंदर आप ये सारी चीज़े सीख पाएंगे, और इसकी जो fees है, वो भी आप screen पे देख पा रहे हो, आप join कर सकते हो जल्दी से, और ये course start हो रहा है, June 4, June 4 से, yes, तो जल्दी से ready हो जाईए, ये class join करने के हूँ, क्योंकि इस पे हम काफी सारे topics डालते रहते हैं, upcoming class के बारे में डालते रहते हैं, और काफी सारी video trailers भी डालते रहते हैं, आप जाके जरूर follow करें, इस पे routine में जो भी post आती है, hair tips के बारे में, वो भी यहाँ पे मिलेंगी आपको, हमारे channel को join जरूर कर लीजेगा, यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हो, join का button है, like के भी एक दम बाजू में, तो आप अगर subscribe button के बाजू में, जो join का button दबाओगे, तो उस पे एक video मिलेगी आपको, जो की 3 minute की video है, उस पे पूरा detail में बताया हुआ है, कि अलग-अलग हमने course बनाए हैं, उसमें भी, but वो य जाने से पहले video को like कर दे, share कर दे, सब के साथ, अपने Instagram पे, अपने Facebook के, अपने WhatsApp पे, अपने WhatsApp स्टेटस पे लगाई है, सब लोगों को दीजिए, WhatsApp पे share कीजिए इस video को, और बताये कि हम लोग एक नया course लेके आ रहे, आज की video पसंद आई थे, इसके बारे में बताये, और share कीजिए, जाल से जादा share कीजिए, हमें share की बहुत जरूरत है, ठीक है, और अगर आपको video यही दुबारा देखनी है, दुबारा क्लिक कर सकते हैं, otherwise हमारे Facebook पे भी ये video है, और Instagram स्टेटस में भी ये videos मिल जाएंगी आपको, चलिए आज के लिए इतने हैं, फिर मिलता हू नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइटेकर, have a good day, enjoy, bye-bye